बांदा आपको लिए चलेंगे क्योंकि बांदा में Akhilesh Yadav ने योगी सरकार पर खूब हमले किए हैं। बांदा में चुनावी रैली जिसे संबोधित Akhilesh Yadav कर रहे थे, Akhilesh Yadav ने परिवारवाद वाला जो बीजेपी वार करती है हमेशा समाजवादी पार्टी और यादव परिवार पर, उसी को लेकर बीजेपी को करारा जवाब दिया। कहा परिवार वाले ही परिवार वालों का दर्द समझ सकते हैं, जिनके परिवार नहीं है वो क्या समझेंगे। और साथ ही अखिलेश ने योगी सरकार को बुलडोजर सरकार बताया है। कहा वोट का बुलडोजर चलेगा तो बीजेपी का सफाया हो जाएगा। इसके अलावा महंगाई के मुद्दे पर भी Akhilesh Yadav ने योगी सरकार को घेरा। तो महत्वपूर्ण हो जाता है परिवारवाद को लेकर हमेशा मुलायम सिंह यादव, अखिलेश परिवार बीजेपी के निशाने पर, उसी मुद्दे पर Akhilesh Yadav ने पलटवार कर दिया, ये कहते हुए कि परिवार वाले ही परिवार वालों का दर्द समझ सकते हैं और साथ ही वोट का बुलडोजर चलेगा और योगी सरकार का सफाया हो जाएगा।
हम सब परिवार वाले लोग हैं, इसलिए जानते हैं अगर किसी मजदूर की जान चली गई तो मजदूर के परिवार का हाल क्या होगा। अगर किसान की जान चली गई तो किसान के परिवार की मदद कौन करेगा। हम परिवार वाले लोग हैं, इसलिए कहीं अगर घटना हुई तो समाजवादी लोगों ने मदद करने का काम किया। परिवार वाले ही परिवार वालों का दुख दर्द समझ सकते हैं। परिवार वाले ही परिवार वालों का दुख समझ सकते हैं। जिनके पास परिवार नहीं है वो आपकी परवाह नहीं करेंगे। ये बुलडोजर वाली सरकार, ये बुलडोजर वाले लोग, ये याद रखें, बुलडोजर सड़क पे चला करता है, लोगों पे बुलडोजर नहीं चलता। और लोगों के पास इस बार अधिकार है वोट का। इतना वोट का बुलडोजर चलेगा, इतना वोट का बुलडोजर चलेगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों का पता नहीं लगेगा। जो वादे किए थे आय दोगुनी के, वो तो पूरे नहीं हुए, लेकिन महंगाई कितनी बढ़ गई है, डीजल पेट्रोल की कीमत बढ़ती चली जा रही है, आसमान छू रही है। ये वही लोग हैं जिन्होंने कहा था कि हवाई चप्पल में चलने वाले लोगों को हम हवाई जहाज में बैठा देंगे, और पेट्रोल डीजल इतना महंगा हो गया है कि आज गरीब की गाड़ी नहीं चल सकती।
तो Akhilesh Yadav को आपने सुना, परिवारवाद को लेकर उन्होंने हमला बोला, प्रधानमंत्री मोदी या तमाम बीजेपी के नेता जिस परिवारवाद की बात करते हैं, और वोट के बुलडोजर का भी जिक्र किया। राजनीतिक संपादक पंकज झा लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। पंकज झा, साम दाम दंड भेद, पर्सनल है ये अटैक। अगर इस तरीके की बात आप कहते हैं कि परिवार जिनके नहीं है वो परिवार क्या समझेंगे, तो ये पर्सनल अटैक है। मुझे लगता है कि सियासत, राजनीति इस समय अपने एक न्यूनतम स्तर पर है। और दूसरी तरफ वोट के बुलडोजर का भी जिक्र कर दिया है Akhilesh Yadav ने। अति उत्साहित दिख रहे हैं अखिलेश।
देखिए, Akhilesh Yadav को लगता है कि इस बार वो कड़ी टक्कर दे रहे हैं। उनकी पहली प्राथमिकता ये थी कि बीजेपी से सीधे मुकाबले में वो दिखें और ऐसा लग भी रहा है। रही बात ये खानदान और परिवार की बात करने की, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिना नाम लिए यही कहा था और योगी आदित्यनाथ भी जब कहते हैं, और जब वो ये कहते हैं तो सिर्फ Akhilesh Yadav पर हमला नहीं होता है, ये गांधी नेहरू परिवार पर, यानी एक तीर से दो दो निशाने लिए जाते हैं। और जब परिवारवाद की बात होती है तो फिर उसके बाद बीजेपी के दूसरे एलिमेंट मुलायम परिवार में मचे घमासान का जिक्र करने लगते हैं। इसीलिए Akhilesh Yadav ने आज बेहतर मौका देखा कि इस पर हमला किया जाए, इसका जवाब दिया जाए। लेकिन उनकी कोशिश यही रहती है कि बीजेपी के हिंदुत्व के जाल में न फंसे, इसलिए जब भी वो बोलते हैं इस जाल में न फंसने की कोशिश करते हैं वो।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।